Hello friends, welcome to Sapna simple and easy cooking. आज हम बनाएंगे नारियल के लड्डू। ये लड्डू जितने खाने में स्वादिष्ट बनते हैं उतने ही कम वक्त और कम चीज़ों में ही बन जाते हैं। नारियल के लड्डुओं को ज़्यादातर त्योहारों में मिठाई की तरह और प्रसाद के लिए बनाया जाता है। इन जूसी और टेस्टी लड्डुओं को बनाने के लिए हमने यहाँ पे एक कप सूखे हुए नारियल की पाउडर ली है। मैंने यहाँ पे नारियल के टुकड़ों को पीस कर पाउडर बनाई है। आपको ये किसी भी ग्रोसरी स्टोर में आसानी से मिल जाएगी। एक कप नारियल की पाउडर में मीडियम साइज़ के आठ से दस लड्डू बन जाएंगे। अगर आपको ज़्यादा लड्डू बनाने हैं तो आप उस हिसाब से इसका प्रमाण ज़्यादा ले सकते हैं। अब एक पैन में दो छोटे चम्मच घी डालेंगे। घी थोड़ा सा गर्म होने के बाद इसमें नारियल की पाउडर डालेंगे। अब इसे धीमी आंच पर एक से डेढ़ मिनट के लिए भूनते रहेंगे। इसे भूनते समय एक बात का ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है कि हमें फ्लेम बिल्कुल भी नहीं बढ़ानी है, क्योंकि नारियल की पाउडर बहुत जल्दी भुन जाती है और इसका रंग भी बदलने लगता है। एक से डेढ़ मिनट तक धीमी आंच पर भूनने के बाद आधा कप गर्म दूध डालेंगे। अब नारियल की पाउडर को दूध के साथ चार से पाँच मिनट के लिए धीमी आंच पर पकने देंगे। नारियल से दूध सूख जाए तब तक हमें इसे अच्छी तरह से भूनते रहना है। नारियल की पाउडर और दूध का मिक्सचर गाढ़ा हो गया है। अब हम इसमें आधा कप शक्कर डालेंगे। अब इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। आप देख सकते हैं शक्कर पिघलने लगी है। अब हम इस बैटर को दो से तीन मिनट के लिए धीमी आंच पर भूनते हुए पकाएंगे। दूध में पकाने की वजह से इससे बनने वाले लड्डू काफ़ी क्रीमी और सॉफ्ट भी बनेंगे। दो से तीन मिनट तक धीमी आंच पर भूनने के बाद मिक्सचर गाढ़ा हो गया है। अब इसमें एक चौथाई छोटा चम्मच फ्रेश कुटी हुई हरी इलायची की पाउडर डालेंगे। हरी इलायची की पाउडर की वजह से लड्डू बहुत ही ज़्यादा अरोमेटिक बनते हैं। अब इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। नारियल के लड्डुओं के लिए मिक्सचर तैयार है। अब हम गैस बंद कर देंगे। अब इस मिक्सचर को पाँच मिनट के लिए ठंडा होने देंगे। अगर आप चाहें तो इस मिक्सचर को आप दूसरे बाउल में भी निकाल कर ठंडा कर सकते हैं। मिक्सचर भी हल्का सा ठंडा हो गया है। लड्डुओं की कोटिंग के लिए हमने यहाँ पे सूखे हुए नारियल की पाउडर ली है। अब घी का हाथ लेकर इस मिक्सचर के मीडियम साइज़ के लड्डू बनाएंगे। मिक्सचर हल्का सा गर्म होना ज़रूरी है, तभी हम इसके अच्छे से शेप दे पाएंगे। लड्डू बन गए हैं। अब इन लड्डुओं को नारियल की पाउडर से कोटिंग करेंगे।
इसी तरह से हम सारे नारियल के लड्डू बनाकर इसे नारियल की पाउडर की कोटिंग करेंगे। क्रीमी और टेस्टी सूखे नारियल के लड्डू सर्व करने के लिए रेडी है। हमें इन्हें तुरंत फ्रिज में रखने की भी ज़रूरत नहीं है। ये आसानी से छः से आठ दिनों के लिए रूम टेम्परेचर में ही बिना ख़राब हुए सॉफ्ट बने रहेंगे। आपको भी ये आसानी से बनने वाले नारियल के लड्डुओं की रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। आप इन्हें बनाकर देखिए और अपना फीडबैक कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिए। Thank you.